Hello friends, welcome back to my channel Kaninika ki दुनिया। तो आज के ब्लॉग में मॉर्निंग से स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि आज हमारा trip का डे है और जो लोग मेरे साथ शुरुआत से जुड़े हुए हैं, देखते रहते हैं मेरे व्लॉग्स, शॉर्ट्स, उनको पता होगा क्योंकि मैंने इससे पहले एक शॉर्ट अपलोड किया था जिसमें मैंने बताया था कि ये vindhyachal trip प्रिपरेशन है। तो आज वही दिन है जब मैं विंध्याचल जा रही हूँ। आप लोग तो सब जानते होंगे कि विंध्याचल जो है वो इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। विंध्याचल जो है वो मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो बस हम वहीं जा रहे हैं। हमारे घर में एक मान्यता है ना कि शादी के बाद अम्मा हमें विंध्याचल लेके जाती हैं, वहाँ पूजा करवाती हैं। तो एक्चुअली शादी को तो मेरा थोड़ा टाइम हो गया है, पर ऐसा मौका नहीं बन पाया कि हम लोग जाएं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं, कुछ ऐसी सिचुएशंस आ गई थी जो हम नहीं जा पाए। एक्चुअली हमसे मतलब मैं और मेरे हस्बैंड और दीदी और जीजा जी। दीदी आप पहले उन्हें देख चुके होंगे हमारे शॉर्ट वीडियो में, वो मेरी ननद हैं। तो दीदी और जीजा जी भी जा रहे हैं कि उनकी भी शादी जो है वो अभी हुई थी कुछ टाइम पहले, तो उनको भी लेके विंध्याचल जा रहे हैं कि वही मान्यता है, तो अम्मा सबको लेके जाती हैं। तो हम और दीदी एक साथ जा रहे हैं। और ये देखिए मेरे हस्बैंड को, मैं सोच रही हूँ कि क्या करूँ और वो फ़ोन में ही बिज़ी हैं। तो बस हस्बैंड्स का यही है, वो फ़ोन में बिज़ी हैं और मैं अपना टाइम पास करने की कोशिश कर रही हूँ। तो बस हम सब एक्साइटेड होके चल दिए हैं vindhyachal mata के दर्शन के लिए। तो बस इसी के साथ थोड़ा टचअप भी ज़रूरी है, वो तो आप लोग जानते ही हो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो पता नहीं मैंने आपको भी बताया कि नहीं, मुझे याद नहीं है। हमारे साथ मीठी भी जा रही है, तो थोड़ा सा भूख लग गई है, तो हम अमरूद लेके आए थे। और मैंने छोटी सी गलती कर दी कि मैं नाइफ़ रखना भूल गई, तो वो नेल कटर था ना, मैं उससे कोशिश कर रही थी कि, कि हो जाए, पर नहीं हो पाया। तो ये हमारी प्यारी सी मीठी है और ये अपनी छोटी बहन से बात करिए, हम उसे नहीं ले जा पाए क्योंकि वो अभी छोटी है, तो अभी वो घर पे ही है। तो हम मीठी के साथ जा रहे हैं, मस्ती करते करते हम लोग अपना trip एंजॉय कर रहे हैं और मीठी के साथ बहुत अच्छा लगता है। और क्योंकि आज पूजा है तो हम लोगों ने, जो भी लेडीज़ हैं उन्होंने किसी ने भी कुछ नहीं खाया, सिर्फ चाय पिया था। तो ये मीठी को, मेरे हस्बैंड को, जीजा जी को थोड़ी भूख लग गई थी, तो बस वही चाय पकौड़ी लाए थे। मैंने पकौड़ी पकड़ी है पर खाई नहीं, सिर्फ चाय पी थी क्योंकि हम पूजा करने के बाद ही खाएंगे। तो ये हमारी पूरी फैमिली है, हमारी मौसी है, दीदी है, मीठी है, हम दोनों हैं, अम्मा भी है मेरी। तो बस हम लोग यही है, निकल लिए हैं। और ये पता नहीं क्यों जब भी कहीं trip पे जाओ ना तो ऐसा क्यों होता है कि ऐसे पिंपल्स हो जाते हैं। और ये देखिए सबके सब सो चुके हैं, हम लोग जग रहे थे, आगे जीजा जी जग रहे थे, बाकी सब सो चुके हैं। ये पिंपल्स का पता नहीं क्या ही है, जैसे ही कोई पता चलता है ना कि trip पे जा रहे हो या पार्टी पे, तो वो ऐसा लगता है कि वो रेडी है कि हाँ बस ठीक है, अभी मुझे पिंपल होना ही होना है। तो यही है, अब क्या कर सकते हैं, उसके साथ ही ठीक है। तो अभी हम लोग पहुंचने ही वाले हैं।
ऑलमोस्ट पहुँच गए हैं। तो ये सफ़र कर रहे हैं, बहुत अच्छा लगता है। पता है फैमिली के साथ जब भी कोई trip करो ना तो बहुत इंजॉयमेंट होती है। आप अकेले करो सोलो trip में उतनी मज़ा नहीं आती जितना आप फैमिली के साथ करो। और अगर आपके साथ में ना बच्चे हैं तो मीठी के साथ एंजॉय करना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि मीठी बहुत प्यारी है, बहुत प्यारी, बहुत सेंसिबल, बहुत इमोशनल है, बहुत प्यारी है और उसे हम लोगों के साथ में रहना अच्छा भी बहुत लगता है। वैसे हम मिली को भी बहुत मिस कर रहे हैं, लेकिन वो छोटी थी और हम उसे इसलिए नहीं ले पाए क्योंकि दीदी नहीं आई। अगर दीदी होती, दीदी से मतलब <laughs> मिली की मम्मी जो कि मेरी जेठानी है, हम उन्हें लाते तो मिली को ला सकते थे, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि सबका ध्यान पूजा में हो जाता ना, और हमारी दीदी की पूजा थी तो मिली को संभालने के लिए दीदी का होना ज़रूरी था, बस इसीलिए उसको नहीं लाए, पर हम सब उसे मिस बहुत कर रहे हैं। तो बस रास्ता चला जा रहा है और अभी हम आ चुके हैं vindhyachal mata mandir पे। तो ये बस पार्किंग के लिए हम गाड़ी खड़ी कर रहे हैं। यहाँ से फिर बस हम लोग बैग ले लिए क्योंकि अभी है ना हमें गंगा नहाना है, हम गंगा स्नान करेंगे उसके बाद दर्शन करेंगे। तो बस अम्मा काफ़ी बार आ चुकी हैं, मैं एक बार आई हूँ लेकिन अपने फादर के साथ आई थी। तो जब मैं पहले आई थी ना और अभी में काफ़ी डिफरेंस हो गया है, डेढ़ साल में काफ़ी डिफरेंस आ गया है। मतलब पहले ऐसा नहीं था, बहुत छोटा सा एक मंदिर था, पर अभी तो बहुत कुछ चेंज हो गया है, बहुत प्यारा मंदिर बड़ा सा बना दिया है। तो बस हम लोग चलते जा रहे हैं क्योंकि हमें रास्ता नहीं पता, पर अम्मा को पता है, तो अम्मा हमें बता रही हैं कहाँ जाना है क्योंकि वो बहुत बार आ चुकी हैं। अभी तो वो एजेड हो गई हैं थोड़ी और उनका हेल्थ इश्यूज भी रहता है, सबसे बड़ी चीज़ क्योंकि हमारे फादर इन लॉ की भी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, तो अभी उनका आना थोड़ा कम हो गया है। पहले तो वो हर एक साल में यहाँ पे आती थी अपनी फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो ये मौसी और अनुज हैं, यहाँ पे हम लोग ख़रीद रहे हैं, वो गंगा जल लेना है ना, तो उसके लिए हम लोग ख़रीद रहे हैं। और थोड़ा बहुत जो सामान, वैसे जो मैंने शॉपिंग की थी ना उसमें मैं यहाँ की पूजा के लिए सारा सामान पहले ही ले चुकी हूँ, मैं lucknow से ही लेके आई थी, लेकिन जो भी थोड़ा बहुत लेना है वो ले रहे थे। और हम तीनों लोग तैयार हो रहे थे कि भैया चलो बढ़िया एंजॉय करते हैं, गंगा स्नान करेंगे, अच्छा बहुत फील होता है। तो अम्मा और मौसी पहले स्नान करने चली गई, तब तक हम लोग वहाँ पे थे, बैग को देखना पड़ता है। फिर उसके बाद में हम अनुज दोनों लोग भी गए स्नान करने। फिर हमारे साथ हमारी मीठी भी आई थी, हम तीनों ने एक साथ किया था स्नान। उसके बाद में फिर ये गंगा जी की पूजा आरती होती है। एक तो जब आप गंगा जी स्नान करते हो ना, इतना अच्छा फील होता है आपको, एकदम फ्रेश, एकदम अच्छा, ऐसा लगता है सब कुछ बहुत अच्छा हो गया है। ये सब में ना सबसे एक्साइटेड हमारी मीठी होती है, मीठी को ये सब बहुत अच्छा लगता है। मीठी देख रही थी सब कुछ और हम लोग पूजा कर रहे थे, दीदी, अम्मा, मैं।
बाकी लोग तैयार हो रहे थे, मैं अम्मा के साथ पूजा कर रही थी। ये अम्मा के साथ मैं आई हूँ पहली बार यहाँ विंध्याचल, तो यहाँ पे ये सब कुछ एक्सपीरियंस फर्स्ट टाइम था। वैसे मैं अपने फादर के साथ आ चुकी हूँ, मेरे पापा के साथ मैं आई थी, लेकिन अम्मा पापा के साथ अपना अलग एक्सपीरियंस है, अम्मा के साथ अलग है। ये पूजा करके मुझे बहुत अच्छा फील हुआ, बहुत अच्छा लगा। ये मेरी मौसी और अम्मा। तो अभी हम लोग दर्शन के लिए जा रहे हैं और इस वक्त तक ऐसा हो गया था कि जैसे अभी बस चाय मिल जाए, थोड़ी एनर्जी डाउन हो गई थी। तो अभी अम्मा सिंदौरा खरीद रही हैं, हमारे यहाँ ये सास सिंदौरा देती हैं, तो वो अभी सिंदौरा से पूजा करवाएंगी, सिंदूर चढ़वाएंगी। तो अम्मा हम दोनों के लिए सिंदौरा खरीद रही थी और हम दोनों से बोल रही थी कि अपने पसंद का ले लो। तो हम लोग वही देख रहे थे, क्योंकि ना ज़्यादा जब उसमें डिज़ाइन होती है ना तो आप लो तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं रहता है, क्योंकि उसको अच्छे से साफ़ नहीं कर सकते आप। तो हम वही बोल रहे थे कि लकड़ी वाला ही सिर्फ लेंगे, सिंपल वाला। तो बल्कि पता है आपको यहाँ पे ना एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा नहीं रहा, क्योंकि ये जिनकी शॉप से ना हम लोग ये सिंदौरा खरीद रहे थे उनका बिहेवियर अच्छा नहीं था। मतलब एक इरिटेटिंग वाला होता है ना, अभी हम देख रहे थे सिंदौरा कौन सा अच्छा है, और जैसे बस उनको ये था कि बस जल्दी से ख़रीद लो और बस हो गया काम। तो खैर ये सब होता रहता है। तो हमने सिंदौरा ख़रीदा और ये भव्य मंदिर जो अभी बन गया है vindhyachaldham, आप देखो बहुत खूबसूरत बन गया है। तो हम लोग आ गए हैं यहाँ पे। और ये हम लोग गए थे ना जिस दिन दीप दीपावली थी उस दिन हम लोग गए थे, तो बस उसी दिन हम लोग दर्शन के लिए आए थे। यहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ थी, इतनी ज़्यादा भीड़ कि हम लोग ये सोच रहे थे कैसे दर्शन करेंगे, बहुत टाइम हो जाएगा, क्योंकि अभी भी शाम हो चुकी थी और हमें वापस lucknow भी जाना था। तो हम लोग बस वही देख रहे थे कि कैसे दर्शन करें, क्योंकि पूजा में भी काफ़ी टाइम अंदर लगेगा। तो हम लोग बस लाइन में लग गए। आप देख रहे हो कितनी भीड़ है और यहाँ से मंदिर के सिर्फ अंदर जाने तक, जहाँ पे माता रानी की मूर्ति है, प्रवेश द्वार देख रहे हो ना, इसके अंदर जाने में हमें डेढ़ घंटा लगा। उसके बाद पूजा। तो ये काफ़ी उस दिन यहाँ पे भीड़ थी, हमें आइडिया नहीं था कि इतनी भीड़ होगी, पर बहुत भीड़ थी। तो हम लोग बस धीरे धीरे मंदिर की तरफ बढ़ रहे थे। उसके बाद फाइनली हमने पूजा किया, दर्शन किया माता रानी के, बहुत अच्छे से दर्शन हो गए। फिर उसके बाद में दर्शन के बाद में यहाँ पे आरती की जाती है, दिया जलाया जाता है, सुहाग लिया जाता है। तो बस अम्मा वही हम लोगों को बता रही थी, दीदी भी पूजा कर रही थी, तो हम लोग बस वही सुहाग ले रहे थे। तो सुहाग लिया, सुहाग लेने के बाद में हमने यहाँ पे आरती किया, यहाँ की पूजा अपनी कंप्लीट करी। और ये सब करने में ना यहाँ शाम हो गई थी, क्योंकि अभी हमें एक और मंदिर जाना था। उसके बाद में ना हमने उनसे रिक्वेस्ट किया तो उन्होंने हमें वीडियो बनाने दिया। तो आप भी माँ विंध्याचल के दर्शन करिए और आपके मन में जो भी मुरादें वो मांगिए, माता रानी आपकी सारी मुरादें पूरी करें। तो उसके बाद हम लोग बाहर आ गए और हमने थोड़ी बहुत शॉपिंग करी, अपनी मिली के लिए कुछ सामान खरीदा, मैंने अपनी सिस्टर के लिए भी थोड़ा कुछ सामान खरीदा। उसके बाद में शॉपिंग कंप्लीट करने के बाद में हम लोग काली माता के मंदिर आ गए। यहाँ तक आते आते हमें रात हो गई थी, ऑलमोस्ट सेवन थर्टी हो गया था शायद। तो हम लोग यहाँ पर पूजा करने के लिए थोड़ा बहुत सामान ले रहे थे, क्योंकि हमें यहाँ पर पूजा की सामग्री हम अपने घर से लेके आए थे, लेकिन हमें फिर भी थोड़ा बहुत सामान लेना था तो हमने लिया। उसके बाद में अम्मा ने यहाँ पूजा करवाया। हमारे यहाँ पे तिल और गुड़ यहाँ पे चढ़ाया जाता है। फिर हमने भैरव बाबा के दर्शन किए, यहाँ पे मत्था टेका और यहाँ पे जो आपको नारियल मिलता है ना, वो आपको इस हवन कुंड में विसर्जित करना होता है। उसके बाद में हमारे दर्शन कंप्लीट हो गए। फिर हम lucknow के लिए निकल गए क्योंकि काफ़ी लेट हो चुका था। लगभग यहाँ पर साढ़े दस हो गए थे और हम लोग अभी खाने के लिए रुके थे क्योंकि हम लोग को काफ़ी भूख लगी थी, तो हम लोगों ने खाना खाया। वैसे हमने इससे पहले चाय भी पिया था, पर हम इस सब इतना थक गए थे ना कि वहाँ का हम वीडियो लेना भूल गए। तो कोई बात नहीं, कभी-कभी ऐसा होता है। और फैमिली के साथ जब आप हो ना तो कुछ पल ऐसे होते हैं जो कि लगता है कि बस ठीक है, आप इंजॉय करो। तो उसके साथ फिर यहाँ पर हम लोग आए, हमने खाना की खाया, जो भी जिसको ऑर्डर करना था सबने किया। खाना ना खाया क्योंकि अभी हमको घर भी जाना था और यहाँ से हमें lucknow पहुँचने में लगभग तीन से चार घंटे लगते हैं। तो बस यही था आज का मेरा दिन। आप बताइएगा आपको ये vindhyachal trip कैसा लगा और प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो अभी वन फोर्टी फाइव पे हम घर पहुँच गए हैं, तो अपना ख्याल रखिए, बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं।